दोस्तों यूं तो कहा जाता है कि फिल्म की सक्सेस में हीरो हिरोईन का काफी बड़ा योगदान होता है लेकिन इस बात को गलत साबित किया है हमारे कुछ बॉलिविट के अभी नेताओं ने जिनोने ना सुर्फ फिल्मों में एक होखार करदार को निभा कर लोगों को डराया है बलकि अपने बैतरी नविने से हीरोई को भी टकर दी ए इसलिए तो फिल्में बिना विलन के अधूरी माने जाती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि फिल्मど की अधूरी कहानी को पूरा करन तो देख किस बात की चलिए वीडियो शिरू करते हैं अब बात कर इनके चौथे बेटे वेदांत की जो इनकी दूसरी पत्नी पोनी वर्मा के हैं जिनका जन्म अभी कुछ महीने पहले हुआ है और ये अपने क्यूट से बच्चे के साथ कई जगह पर स्पोर्ट किये जाते हैं यू तो बॉलिवुड की फिल्मों में सबसे ज़ादा कॉमेडी करने वाले अब इनेता बोमन इरानी का नाम सबसे पहले आता है लेकिन इन्होंने लगे रहो मुना भाई फिल्म में अपने दमदार नेगटिव के दा से सबी का मन मोह लिया था लेकिन अगर बात करें इस दमदार अब नेटा के बच्चों के बारे में तो इनके दो बच्चे हैं जिनका नाम कायोज इरानी और दानिश इरानी है अगर बात करें के बड़े बेटे दानिश की तो इन्हें बच्चपन से ही एक्टिंग में बेहर दिल्चस्पी नहीं थी इसलिए इन्होंने अपना प्रफेशन एक नर्देशक के तौर पर चुना और आज ये प्रड़क्शन हाउस मूवी टोन को एर्विटाइज करने के साथ साथ एक नर्देशक के तौर पर भी काम कर रहे हैं वहीं बात कर इनके चोटे बेटे कायो जिरानी के बारे में तो वो भी एक अबिनेता है जिन्होंने कहीं फिल्मों में काम किया है जिनमें से इनकी कुछ फिल्में हैं दा लीजिंड ओफ माइकल मिश्रा, स्टूडेंट ओफ द इयर और यंगिस्तान दोस्तों अगर आपने बॉलिवुड की ब्लॉक बस्टर फिल्म शोले देखी होगी तो आपको गब्बर सिंग का करदार निभाने वाले अबिनेता अमजद खान तो जरूर याद होंगे जिन्होंने अपनी खतरनाक एक्टिंग से दर्शकों का ध्यान अपनी तरफ खीच लिया था बले ही आज हमारे बीच ना हो लेकिन दर्शक आज भी इनके करदार को भूल नहीं पाए हैं लेकिन अगर बात करें सब इनेता के बच्चों के बारे में तो इनके तीन बच्चे हैं जिनमें दो बच्चे शादाव खान और समेब खान हैं और बेटी का नाम एहलम खान है अगर बात करें इनके दोनों बच्चों की बारे में तो शादाव खान एक अबिनेता है जिन्होंने राजा की आगी बाराद, बेताबी और रिफ्यूजीज ऐसे फिल्मों में बतौर सहाया का बिनेता काम किया है वह इनके छोटे बेटे समेव खान एक क्रुकेटर हैं जो मुंबई में होने वाली लीग कांगा क्रुकेट लीग के लिए खेलते हैं अब बात करते हैं इनकी बेटी एहलम खान की तो इन्हें भी बचपन से ही एक्टिंग में काफे दल्चस्ती रही है जिसके चलते इन्होंने अपनी पढ़ाई के साथ-साथ थियेटर में भी काम किया है और जल्द ही बॉलिवुड में अपना डेब ब्यू करने वाली है बॉलिवुड से टॉलिवुड में अपने दमदार खलनाय को की बूमी का निभाकर सफल हुए अब अब नीता अशिश विद्यार्थी ने फिल्मों में अपनी दमदार प्रदर्शन से एक अलग पहचान बनाई है असाथ या बॉलिवुड इंडस्ट्री में अशिश बॉलिवर इंडस्ट्री से लेकर साथ इंडस्ट्री में अपने खूखार विलन की छवी बनाकर प्रसिद्ध हुए अब इनीता मुकेश रिशी ने अपने करियर में जादा से जादा विलन के रोल किये हैं और खूब नाम कमाया है लेकिन अगर बात करें से अब इनीता के जाना जाता है आपको बताने कि इन दोनों के रिश्टे में काफी अच्छी बॉंडिंग है जिसके चलते दोनों के बीच किसी बात पर मत भेद नहीं होता अब बात करते हैं इनकी बेटी के बारे में तो इनकी बेटी अभी 15 साल की हैं और धीरू भाई अंबानी स्कूल से पढ़ाई कर रही हैं लेकिन सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहती हैं जहां ये अपनी और अपनी फैमिली की फोटोज शेयर करती नजर आती हैं तो दोस्तों आपको एन अब नेताओं में से किस अब नेता का फिल्म में विलेन का करदार सबसे बैस लगता है आप हमें उनका नाम कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही बॉलवर्ड इंडिस्ट्री से जड़ी ऐसी मसालदार खबरों को चानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूलें